नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का ashish education samachar चैनल पर। आज 6 नवंबर शिक्षा विभाग से जुड़ी सभी बड़ी खबरें आपको इस वीडियो के तहत बताई जाएगी। साथियों, इस चैनल पर आप शिक्षा विभागीय आदेश के अलावा रिजल्ट्स, आंसर की, दैनिक समाचार, रोजगार समाचार और विभागीय योजनाओं की अपडेट प्राप्त कर सकते हैं। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। आइए शुरू करते हैं आज की शिक्षा विभाग से जुड़ी सभी बड़ी खबरें। जी हाँ, पहली अपडेट यहाँ पर देख सकते हैं, Rpsc की ओर से जो है आरएस 2021 के साक्षात्कार का अंतिम चरण आज से दो सौ सत्तानवे अभ्यर्थी होंगे शामिल, 17 नवंबर को जारी हो सकता है परिणाम। जी हाँ, Rpsc आरएस भर्ती दो हज़ार जो है इक्कीस से संबंधित अपडेट यहाँ पर। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा राजस्थान राज्य में अधीनस्थ सेवाएं संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 2021 की मुख्य परीक्षा में सफल रहे अभ्यर्थियों के साक्षात्कार का अंतिम चरण 6 नवंबर से 17 नवंबर तक आयोजित किया जाएगा, यानी आज से 17 नवंबर तक इनके इंटरव्यू होंगे। आयोग 17 नवंबर को जो है अंतिम परिणाम जारी कर सकता है। Rpsc ने साक्षात्कार पत्र जो है वेबसाइट पर अपलोड कर दिए हैं। अंतिम चरण में दो सौ सत्तानवे अभ्यर्थियों के साक्षात्कार निर्धारित कार्यक्रम अनुसार होंगे। इधर देख सकते हैं अंतिम दिन ही परिणाम की परंपरा। Rpsc में किसी भी प्रतियोगी के साक्षात्कार के अंतिम दिन ही उस परीक्षा का अंतिम परिणाम जारी करने की परंपरा रही है, इसलिए माना जा रहा है कि 17 नवंबर को आरएस 2021 का फाइनल परिणाम जारी किया जा सकता है। जेएलओ परीक्षा 28% रही उपस्थिति। यह कनिष्ठ विधि अधिकारी विधि एवं विधि कार्य परीक्षा 2023 रविवार को संपन्न हो गई। यह जैसा कि आपको पता होगा 4 और 5 नवंबर को इसकी एग्जाम थी। सुबह 9 से 12 तक पहली पारी में उपस्थिति 28.08% और दोपहर 2:30 से 5:30 बजे तक दूसरी पारी में 27.85% उपस्थिति रही। बढ़ते अगली खबर की ओर। अगली अपडेट है यहाँ पर, कोर्ट ने एमबीए अभ्यर्थियों को पात्र नहीं माना, 127 पदों का परिणाम घोषित करना आसान। Rpsc कोर्ट के आदेश का अध्ययन कराएगी, इसके बाद फैसला। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित असिस्टेंट प्रोफेसर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन 2020 भर्ती का परिणाम जारी करने की राह अब आसान हो, हो गई है। कारण राजस्थान हाई कोर्ट ने इस भर्ती में शामिल एमबीए अभ्यर्थियों को पात्र नहीं माना है। ऐसे में आयोग जल्द ही परिणाम जारी कर सकता है। देख सकते हैं ये update, RPSC assistant professor business जो है एडमिनिस्ट्रेशन 2020 भर्ती का जो परिणाम है उससे संबंधित। बढ़ते अगली खबर की ओर। अगली अपडेट है यहाँ पर, जूनियर लीगल ऑफिसर भर्ती परीक्षा 2023 एक परीक्षा के केंद्र पर दो अभ्यर्थियों को पेपर बुकलेट की पॉलीथीन फटी मिली। यह राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की गई जूनियर लीगल भर्ती परीक्षा 2023 की परीक्षा के दौरान अजमेर के एक परीक्षा केंद्र पर दो अभ्यर्थियों को प्रश्न पत्र बुकलेट की पॉलीथीन की सील टूटी हुई फटी मिलने का मामला प्रकाश में आया है। अभ्यर्थियों की आपत्ति के बाद प्रश्न बुकलेट बदल दी गई, लेकिन इस तरह से सील फटी होने से परीक्षार्थी की जो है परीक्षा की गोपनीयता को लेकर सवाल खड़े किए जा रहे हैं।
देख सकते हैं यहाँ पर जूनियर लीगल भर्ती परीक्षा चार और पाँच नवंबर को जो हुई उससे संबंधित है आज की अपडेट। बढ़ते अगले अपडेट की ओर। प्रमाण पत्रों के सत्यापन में उलझे 520 नए शिक्षक आचार संहिता लगने से ज्वाइनिंग ही नहीं दे पाए। शिक्षा विभाग ने शिक्षक भर्ती 22 के तहत चौबीस सौ अड़सठ शिक्षकों को उदयपुर जिला आवंटित किया था, लेकिन इनमें से 520 शिक्षक ऐसे हैं जो पोस्टिंग आदेश के बाद भी स्कूलों में पदभार ग्रहण नहीं कर पाए। इन शिक्षकों के चरित्र प्रमाण पत्र, दिव्यांगता प्रमाण और अन्य राज्य निजी संस्थानों की डिग्री का सत्यापन का मामला तीन विभागों के बीच उलझ कर रह गया। सत्यापन हो पाता तो उससे पहले ही आचार संहिता लग गई। जी हाँ, reet भर्ती 2022 से संबंधित यह अपडेट यहाँ पर देख सकते हैं। बता दें, चरित्र प्रमाण पत्र पुलिस विभाग से लेना पड़ता है, दिव्यांगता प्रमाण पत्र चिकित्सा विभाग देता है और अन्य राज्यों या निजी संस्थानों की डिग्री का सत्यापन शिक्षा विभाग करता है। बढ़ते अगली खबर की ओर। यहाँ पर अगली अगली अपडेट है सीबीएसई दसवीं बारहवीं प्रैक्टिकल एग्जाम और इंटरनल असेसमेंट एक जनवरी से। या सीबीएसई की दसवीं बारहवीं के प्रैक्टिकल एग्जाम और इंटरनल असेसमेंट एक जनवरी से शुरू होंगे, जबकि दोनों कक्षाओं के सैद्धांतिक परीक्षा पंद्रह फरवरी से प्रारंभ होगी। सीबीएसई द्वारा इस संबंध में सर्कुलर जारी किया गया है। अगली अपडेट है एनएमएमएस परीक्षा 19 को चौंतीस सौ तिरासी बच्चे देंगे परीक्षा, एडमिट कार्ड जारी। जी हाँ, भीलवाड़ा जिले से अपडेट है। राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद S I C R T की ओर से 19 नवंबर को national means cum merit scholarship परीक्षा आयोजित की जाएगी। परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र परिषद की ओर से जारी कर दिए गए हैं। बढ़ते अगले अपडेट की ओर। अगली अपडेट है यहाँ पर बीएड द्वितीय वर्ष व बीएड एमएड थर्ड इंटर्नशिप आवेदन पंद्रह तक। प्राथमिक शिक्षा योजना विभाग ने DElEd, BEd, BA BEd, BSc BEd, BEd MEd करने वाले प्रशिक्षणार्थियों का इंटर्नशिप शेड्यूल जारी किया है। प्रथम वर्ष में चार सप्ताह और द्वितीय वर्ष में सोलह सप्ताह की इंटर्नशिप होगी। प्रथम वर्ष में निजी स्कूल और सरकारी तथा द्वितीय वर्ष में केवल सरकारी स्कूल में ही इंटर्नशिप करने की छूट होगी। देख सकते हैं यहाँ पर। या साथ ही इस बारे में आपको एक हमारे अन्य वीडियो में भी आपको अपडेट दी गई थी, जो ये इंटर्नशिप कार्यक्रम जारी हुआ है विभाग की ओर से। अगली अपडेट है, साला दर्पण रैंकिंग में दिखाया आईना, नागौर अठारह जिलों से पिछड़ा, उन्नीसवें पायदान पर फिसला। शिक्षा से जुड़े विभिन्न मापदंडों को लेकर हर माह जारी होती है यह रैंकिंग। जहां स्कूल शिक्षा विभाग की साला दर्पण रैंकिंग में इस बार नागौर जिले ने उन्नीसवां स्थान प्राप्त किया है। स्कूल शिक्षा परिषद के पोर्टल पर उपलब्ध डाटा के आधार पर यह रैंकिंग हर माह जारी की जाती है। इसमें टॉप टेन जिलों में नागौर जिले का नाम नहीं है। साथ ही अजमेर संभाग के अजमेर और भीलवाड़ा का भी प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा है।
अगली अपडेट देख सकते हैं यहाँ पर जय साथियों, जेएनवीयू वीसी ने मामला दो माह दबाया, बीए प्रथम वर्ष की परीक्षा में गड़बड़ी, नंबर दोगुने तक बढ़ाए, जिन प्रश्नों के उत्तर नहीं लिखे उनके भी अंक। जहाँ जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय की ओर से अपडेट है ये। गोपनीय विभाग में बड़े घोटाले किए जा रहे हैं। बीए प्रथम वर्ष की एक परीक्षा में स्टूडेंट्स को मन मर्जी से नंबर बांटे गए। इस मामले ने जेएनवीयू के संपूर्ण सिस्टम और गोपनीयता पर सवाल खड़े कर दिए हैं। हैरतअंगेज यह भी है कि माम, मामला कुलपति के पास दो माह पहले पहुंचने के बाद भी कुलपति ने इस मामले में जांच अब बिठाई है। इतना ही नहीं, शॉकिंग तो यह भी मामले की जांच भी परीक्षा समन्वयक प्रोफेसर के आर गेनवा को सौंप दी है। जेएनवीयू की 2023 के परिणाम बीए प्रथम वर्ष भूगोल के पहले पेपर में करीब 250 से ज़्यादा स्टूडेंट के परिणामों में घोटाला हुआ है, देख सकते हैं। यहाँ पर अगली अपडेट है एमडीएसयू, जी हाँ, महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी की ओर से आठ नवंबर से भरेंगे परीक्षा आवेदन, एबीसी आईडी जनरेट करना जरूरी। एमडीएसयू प्रशासन ने परीक्षा आवेदन जमा कराने का शेड्यूल जारी कर दिया है। सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस परीक्षाओं के लिए आवेदन आठ नवंबर से ऑनलाइन जमा कराए जाएंगे। एनईपी के तहत, जी हाँ, नेशनल जो शिक्षा पॉलिसी है उसके तहत बदलाव के मद्देनजर परीक्षा आवेदन करने वाले विद्यार्थियों को यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर एबीसी आईडी जनरेट करना जरूरी कर दिया है। देख सकते हैं यहाँ पर सत्ताईस नवंबर इसकी लास्ट डेट रखी गई है और सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ तेईस नवंबर से सत्ताईस नवंबर तक भर सकते हैं और आखिरी तारीख है वैसे बाईस नवंबर रखी गई है बिना लेट शुल्क के। अगली अपडेट है यहाँ पर सीटीईटी परीक्षा का नोटिफिकेशन जारी, तेईस तक ऑनलाइन आवेदन करें। परीक्षा इक्कीस जनवरी को देश भर के एक सौ पैंतीस शहरों में बीस भाषाओं में होगी। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा। जी हाँ, देख सकते हैं सी टी सी टेट एग्जाम से संबंधित अपडेट। तो साथियों ये थी आज की शिक्षा विभाग से जुड़ी सभी बड़ी खबरें। उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आएगा। साथियों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।